आरपीएससी का college lecturer Zoology का सिलेबस है ये वाला, और पहला जो यूनिट है, पहली यूनिट है वो cell and organisation, cellular organisation, molecular biology. अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखो तो उन्होंने बहुत ज़्यादा स्ट्रेस दिया है membrane structure, function and model membrane, lipid bilayer, इन सब टॉपिक्स के ऊपर, जो कि सी एस आई आर में अपने आप में एक पूरी की पूरी यूनिट है। और इसके ऊपर इन्होंने क्लियर कट डिफाइन किया है कि structure and function of the cell and cytoplasmic constituent, structure of nucleus, जिसमें आपको nuclear lamina, nuclear pore complex, उसके बारे में जानना चाहिए, और ये सारी की सारी बातें। तो कुल मिलाकर ये वाली चीज़ मैं आपको यहाँ पर इसका ले लेता हूँ। This is unit number one. ये यूनिट वन से हमारा शुरू हो रहा है। यूनिट वन को अगर आप शुरू करेंगे तो कुछ स्ट्रक्चर ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन यहाँ से हमने लिया। ये आपके मेम्ब्रेन के स्ट्रक्चर, बहुत सुपरफिशियल हमने टेक्निक्स का नाम लिया है। मेम्ब्रेन फ्लूइडिटी क्या होती है, मेम्ब्रेन प्रोटीन क्या होते हैं, लिपिड राफ्ट क्या होता है, सिर्फ एलिमेंट्री आइडिया। इसमें एक्सपेरिमेंटल चीज़ें हमने हटा दी हैं, जो हमारे सी एस I R में होता है उसको हमने नहीं इंक्लूड किया है। यहाँ ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होता है, ट्रांसपोर्ट प्रोटीन्स क्या होते हैं, इसके बाद पंप्स क्या होते हैं, ओवरऑल ये सारी की सारी चीज़ें आपको देखनी होंगी। एम डी आर प्रोटीन्स क्या होता है, आइनोफोर क्या होता है, मेम्ब्रेन चूंकि महत्वपूर्ण है अपने आप में। यहाँ पर आगे जाएंगे तो ये आपका ई आर न्यूक्लियस का पूरा का पूरा स्ट्रक्चर, माइटोकॉन्ड्रिया किस प्रकार से कार्य करते हैं, ये सारा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बेसिक्स, उसके बाद इस गोल्जी एपरेटस के बेसिक्स, लाइसोसोम, इधर एंडोसाइटोसिस क्या होता है, तो क्या होता है, पर हमारा मेन ध्यान है उसके बाद डीएनए, क्योंकि आपका जो थर्ड सेक्शन आता है वो आता है यहाँ पर DNA. DNA basically structure of nucleic acid जिसको हम कहेंगे। स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लिक एसिड में चले जाएं, डीएनए की बेसिक स्ट्रक्चर, कौन कौन से स्ट्रक्चर वो क्रिएट करता है, बेसिक नाम आपके जो होते हैं। डीएनए के स्ट्रक्चर में हाइड्रोजन बॉन्ड के बनने की किस तरह से संभावनाएं होती है, A B Z DNA her exams में, चाहे छोटा exam हो चाहे बड़ा exam हो, ये जरूर पूछा जाता है कहीं ना कहीं मेजर ग्रुप माइनर ग्रुप में बेसिक डिफरेंस क्या है। यहाँ पर आ जाइए, जो एक छोटी सी चीज हमने इंट्रोड्यूस की है, वैसे पूछा नहीं है exam में, ये आपके जो तीनों नंबर्स हैं, twisting number, writhing number, linking number, R R N A के केस में R R N A, T R N A के स्ट्रक्चर, उनके function, varieties of S I R N A, M R N A, इनके बारे में यहाँ पर जानकारी है। ये वाला जो टॉपिक है ये बेसिकली ट्रांसक्रिप्शनल रेगुलेशन नीचे की तरफ आएगा आपके अभी सिलेबस में, उसका एक टॉपिक है असल में। यहाँ आगे जाओगे तो ये आ, सारे के सारे आरएनए, वायरोइड, वायरुसोइड, ये सब कुछ हमने डिफाइन किया क्योंकि आप इन्फेक्शियस आरएनए जो होते हैं। मॉलिक्यूलर बायोलॉजी का अगर आप सिलेबस ध्यान से देखो तो यहाँ पर DNA replication, repair, recombination, unit of replication, enzyme involve, replication origin, replication fork और रेप्लिकेशन पर बड़ा जोरदार ढंग से स्ट्रेस किया है। हमने भी इसको ऐसे ही बनाया है, enzymes involve in the DNA replication. उसके बाद आ जाइए आप सारे एंजाइम्स की बहुत एलिमेंट्री आइडिया, लंबी लंबी लिस्ट होती है वैसे तो सी एस I R में। आ, ये वाली पर्टिकुलर लिस्ट आपको बहुत अच्छे से तैयार करनी है, जो कि आपको प्रोकैरियोटिक डीएनए पॉलीमरेज और यूकैरियोटिक डीएनए पॉलीमरेज की डिटेल बता रहा है, लाइगेजेस क्या होते हैं ये बता रहा है, डीएनए रेप्लिकेशन का प्रोसेस कुछ इस तरीके से हमने डिफाइन किया हुआ है, क्योंकि ओरिजिन के बारे में उन्होंने स्पेशली कहा है तो हमने प्रोकैरियोटिक ओरिजिन और यूकैरियोटिक ओरिजिन, ये जो आपका प्रोकैरियोटिक ओरिजिन यानी कि इनिशिएशन बेसिकली और यूकैरियोटिक इनिशिएशन दोनों पर स्ट्रेस किया है। रेप्लिकेशन फॉर्क को क्लियरली डिफाइन किया है यहाँ पर। टर्मिनेशन के बारे में, टीलोमरेज के बारे में हमने डिफाइन किया है। उसके बाद आ जाइए आपके बेसिक डीएनए रिपेयर, क्योंकि सिलेबस में है। डीएनए रिपेयर में मेन मेन दो तीन जो शुरुआती होते हैं, एक तो डायरेक्ट रिपेयर जिसको अपन फोटोलाइज बेस्ड रिपेयर बोलेंगे, N E R, B E R, xeroderma pigmentosa का बहुत एलिमेंट्री आइडिया, और एम एम आर सीधे के सीधे, ये वाले सारे के सारे हमने डिफाइन किए हैं। डिटेल जो जीन लेवल पर बातें हैं वो हमने इसमें इंक्लूड नहीं की हैं। डीएनए रिकॉम्बिनेशन अपने आप में बड़ा महत्वपूर्ण टॉपिक है। इसमें आपका homologous recombination, site specific recombination, जैसे कि यहाँ सिलेबस में आप जान सकते हैं, site specific recombination, homologous recombination, DNA repair mechanisms हो ही गए हैं। आ, ये आपका हॉलिडे मॉडल जो कि एक नॉर्मल होमोलोगस रिकॉम्बिनेशन की कैटेगरी होती है। रेक बीसीडी वाले पर आपको विशेष ध्यान रखना है, काफी अच्छे प्रश्न पूछे जाते हैं। इन प्रोसेसेस के बाद सीधे के सीधे हम साइट स्पेसिफिक रिकॉम्बिनेशन के ऊपर आ जाते हैं। Examples of the site specific recombination, ये आपका बेसिक साइट स्पेसिफिक रिकॉम्बिनेशन यहाँ से शुरू होता है, साइट स्पेसिफिक रिकॉम्बिनेशन। तो सिलेबस को हमने एग्जैक्टली फॉलो किया है यहाँ पर। उसके बाद आरएनए सिंथेसिस में पूरा का पूरा आपका एक्टिवेटर, रिप्रेसर, आरएनए पॉलीमरेज की कहानियाँ क्या होती है, अलग-अलग तरह के आरएनए। वैसे तो एक बार पहले अपन ने डिफाइन कर दिया है शुरू वाले टॉपिक में ही अलग-अलग तरह के आरएनए, लेकिन इसको हम यहाँ पर और थोड़ा अलग तरीके से और ले चुके हैं, जैसे एमआरएनए, टीआरएनए वगैरह पर हम लोग ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। ये आपका ट्रांसपोजिशन एक एडिशनल टॉपिक डाला है क्योंकि ये भी एक तरह का रिकॉम्बिनेशन और जंपिंग जीन की कैटेगरी है, इसलिए अपन ने इसको इंक्लूड कर लिया है। <clears throat> ट्रांसक्रिप्शन को हमने डेफिनेशंस, जो बेसिक डेफिनेशन है वहाँ से शुरू किया, what exactly the keywords are, क्योंकि कई बार सवाल इनमें से डायरेक्टली आते हैं। आरएनए पॉलीमरेज की टाइप क्या है प्रोकैरियोट्स में और यूकैरियोट्स में। उसके बाद इलोंगेशन का प्रोसीजर क्या है, यहाँ पर हम चले जाएं। ओवरऑल रेगुलेशन में एनहेंसर हमने डिफाइन किया है। So these are the sum of the things overall. Protein synthesis यहाँ पर उसके बाद शुरू हो जाता है, जो अगला टॉपिक है। प्रोटीन सिंथेसिस में एक्सट्रीम बेसिक्स को लिया है, ज़्यादा डिटेल नहीं ली है इस जगह पर, और हमने इसको मेनली प्रोकैरियोटिक सिस्टम के ऊपर ज़्यादा जोर देते हुए चीज़ों को फिक्स किया है।
आपके सिलेबस में नीचे एक अजीबोगरीब बात दे रखी, control of gene expression and transcript, at transcription and translation level and regulating expression in phages. Phages का मतलब phages, viruses, prokaryotes, eukaryote gene, role of the chromatin in the gene expression silencing. जो ही आप फाजेस बोलोगे आपको लेमडा फाज भी मेरे ख्याल से पढ़ना चाहिए, जो कि ऑप्शन नहीं बचता है आपके पास। लेमडा फाज को हमने इसमें इंक्लूड कर लिया, एटलीस्ट एलिमेंट्री आइडिया आप इसको, आपको इसमें से पढ़ना है। लेमडा फाज के अलावा वैसे तो टेक्निकली तो आपको एम थर्टीन वगैरह पढ़ना चाहिए, लेकिन हमने इंक्लूड नहीं किया क्योंकि ढेर सारे क्वेश्चन इसमें बन जाते हैं। एम थर्टीन भी इसमें इंक्लूड किया है, वैसे ढेर सारे क्वेश्चन बन जाते हैं आपके। टी फोर बैक्टीरियोफाज वगैरह इसके अंदर सभी इंक्लूड है। Control of prokaryotic gene expression में आपके मेन जो हमने फोकस किया है वो ओपेरॉन्स के ऊपर यहाँ पर पूरी तरह से। उसके बाद क्योंकि ये कंट्रोलिंग मैकेनिज्म है, उसके बाद एराबिनोज ओपेरॉन वगैरह सभी कुछ इंक्लूड किया है। आ, आपका क्रोमेटिन स्ट्रक्चर और बहुत एलिमेंट्री लेवल पर क्रोमेटिन का रेगुलेशन, बस इससे ज्यादा अपने को दिमाग नहीं लगाना है। फिर पेपर टू में अगली वाली बात आती है आपकी, जो कि सेल सिग्नलिंग सेल कम्युनिकेशन वाली जो यूनिट है सेकंड नंबर पे पेपर टू में, उसमें ये सेल सिग्नलिंग है पूरा का पूरा। यहाँ से हमने शुरुआत की, कैल्शियम बेस्ड सिग्नलिंग हो गया, इधर की तरफ आप यहाँ सारा एंजाइम लिंक रिसेप्टर्स हो गए, जो कि सारी सिग्नलिंग आपके सिलेबस में है, जो कि मैं आपको एक बार फिर यहाँ दिखा दूँ। सेल, सेल सेल कम्युनिकेशन में रेगुलेशन ऑफ हेमेटोपोइसिस को इस जगह पे नहीं डाला है, इसको हमने एनिमल फिजियो में डाला है, क्योंकि यहाँ कोई लॉजिक बनता नहीं है। जो गलती सी एस आर ने कर रखी है वो इन्होंने यहाँ पर कर रखी है, इसलिए मैंने इसको यहाँ से ओमिट कर दिया है। Neurotransmitter transmission and its regulation, इसको भी हमने एनिमल फिजियो में डाला है, यहाँ से हटा दिया है। यहाँ हमने मेन रखा है आपका जो सेल सिग्नलिंग का ये पूरा का पूरा कंसेप्ट, बैक्टीरियल कीमोटैक्सिस और cell signalling in the plants. एक शब्द मैं आपको बता दूं, लाइट सिग्नलिंग इन प्लांट्स का मतलब होता है phytochrome, cryptochrome. I don't know उन्होंने यहाँ क्यों डाला है, क्योंकि हमने इसको यहाँ पर bacterial and plant two component signalling, that is your ethylene और बैक्टीरियल कीमोटैक्सिस, ये दो ही सिग्नलिंग इसके अंदर ऐड की है, जो कि इन्होंने यहाँ मेंशन भी किया है। इसको हमने हटा दिया है क्योंकि ये बहुत बड़ा टॉपिक है अपने आप में, जूलॉजी वालों को क्या टेक्निकली नहीं पढ़ना चाहिए इतना सारा। खैर इसमें सारी जितनी भी तरह की सिग्नलिंग है जो कि आपके अलग-अलग पॉइंट ऑफ व्यू से काम आती है, क्योंकि यहाँ पर डिफाइन किया है इन्होंने signal transduction pathways, secondary messenger, regulation of signalling pathways. Regulation of signalling pathways में बहुत सारी तरह की चीजें होती हैं, बट इसको हमने यहाँ पर जितनी तरह की सिग्नलिंग हो सकती है उसको हमने ऐड किया। देन ये आपका two component signalling, signalling in plants में टू कंपोनेंट सिग्नलिंग सिस्टम आपके बैक्टीरियल कीमोटैक्सिस में, कोरम सेंसिंग इसको यहाँ ऐड किया है।
सेलुलर कम्युनिकेशन में दूसरा हिस्सा है आपका सेल जंक्शंस का, जिसमें कैथरिन इंटीग्रिन्स और desmosome, hemidesmosome, focal contact, adhesion belt, tight junction, इन सब के बारे में यहाँ पर डिटेल में बताया गया है। गैग्स, प्रोटियोग्लाइकेन्स, क्योंकि एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स का मामला है, और ये कुछ इस तरीके से। न्यूरोट्रांसमीटर हेमेटोपोइसिस के लिए हमने यहाँ नोट लगा दिया कि प्लीज़ आप उसको रेफर कीजिएगा। उसके बाद कैंसर है, अपने आप में यूनिट है इसलिए थोड़ा बहुत ऐड करना था। ये जीन्स वगैरह आपको याद करने जा, याद करके जाने पड़ेंगे, ठीक है। और अपोप्टोसिस, क्योंकि कैंसर के बाद इन्होंने अपोप्टोसिस को भी डिफाइन किया एक जगह पर। यहाँ पर changes in the progenitor cells, oncogene, tumour suppressor genes, जो जीन्स के नाम लिखना है। कैंसर एंड सेल साइकिल, तो सेल साइकिल को यहाँ पर इंक्लूड करते हुए मेटास्टेसिस और apoptosis, apoptosis and therapeutic intervention of the uncontrolled cell growth. तो ये कुछ अपोप्टोसिस यहाँ पर, और that's how it is getting completed. ये आपका सेल साइकिल के चेक पॉइंट्स और ये सारी की सारी चीज़ें। फिर आते हैं आपके पार्ट थर्ड जो है इसका, that is your next unit, biological techniques and the biotechnology. इसमें अगर आप शुरू से शुरू करें, माइक्रोस्कोपी के बारे में बात कर रखी है पहली यूनिट में, microscopy, light microscopy, confocal fluorescence, phase contrast, electron microscopy, atomic force micro microscopy, image processing methods in the microscopy. Microscopy की चूंकि आरपीएससी है तो ये हिस्ट्री ज्योग्राफी आपको याद करनी चाहिए कि कौन से वाले व्यक्ति ने क्या खोजा था। माइक्रोस्कोपिक मेथड आ गया यहाँ पर। उसके बाद हम कुछ आगे चले जाएं, ये वाली सारी की सारी बातें, ये सदर्न हाइब्रिडाइजेशन वगैरह आ गया, ये एटॉमिक फोर्स माइक्रोस्कोपी तक का यहाँ पर है। थोड़ा मैं इसको वीडियो को मुझे शॉर्ट रखना है। Staining technique of the electron microscopy, उसके बाद इथिडियम ब्रोमाइड स्टेनिंग, क्योंकि इसमें न्यूक्लिक एसिड स्टेनिंग शब्द आगे की तरफ दिया हुआ है। यहाँ histochemical staining of the nucleic acid and enzymes, तो इसलिए हमें इसको इंक्लूड करना पड़ा, ठीक है। यहाँ आपके अगला जो टॉपिक है इसके अंदर antibody generation, blotting techniques. Blotting techniques में आपके सदर्न ब्लॉटिंग वगैरह यहाँ पर आ गया है, सदर्न ब्लॉटिंग वगैरह, southern, northern, western, colony hybridization, ये सारे ब्लॉटिंग टेक्निक्स को यहाँ पर इंक्लूड किया। उसके बाद हिस्टोलॉजी के जो टॉपिक्स हैं वो आपके इंक्लूड कर दिए, क्योंकि ये भी जो जूलॉजी वाले हो तो इतना फिक्सेशन टेक्निक्स और डाइज क्या होती हैं और सिंथेटिक डाई, नेचुरल डाइज क्या होती है, वाइटल स्टेन्स क्या होते हैं, कौन सा वाला स्टेन किस लिए इस्तेमाल होता है, साइटोलॉजिकल स्टेनिंग टेक्निक्स इसमें इस्तेमाल कर ली। उसके बाद potential problem related with immunogens, ये आपके बेसिक जो अप्लाइड जिसको हम बोलते हैं इम्यूनोलॉजी, उसको इंक्लूड किया है। मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज प्रोडक्शन कैसे होता है, क्योंकि एंटीबॉडी प्रोडक्शन आपके टॉपिक है, एंटीबॉडी का बहुत एलिमेंट्री आइडिया। उसके बाद इम्यूनोएसे, क्योंकि यहाँ पर सिलेबस में Immunocytochemical techniques, FISH and GISH इसके बाद है। तो इम्यूनोप्रेसिपिटेशन वगैरह की जो टेक्निक्स हैं, ELISA antibody inter antigen antibody interaction, क्योंकि यहाँ पर जो सिलेबस है उस जगह पर डिफाइन किया हुआ है। ये जो साइटो इम्यूनोसाइटोकेमिकल टेक्निक्स होती हैं वो असल में यही सब कुछ होता है। ये सारी की सारी टेक्निक्स अपन लोगों ने ली। इसके बाद क्योंकि इम्यूनो टेक्निक्स, इम्यूनोलॉजी आप लोगों के फॉर्मली नहीं है, एक जगह पे एनिमल फिजियोलॉजी में इम्यूनोलॉजी लिख रखा है, बेसिक इम्यूनोलॉजी, तो ऑब्वियसली आपको टेक्निक्स के बारे में तो मेरे ख्याल से काफ़ी कुछ पता होना चाहिए। रिया वगैरह एलाइजा तक का यहाँ पर इसमें सब कुछ इंक्लूड किया है नोट्स में। वीडियोस के अंदर भी सारी की सारी चीज़ें डिटेल में है। और इम्यून इंसिटू हाइब्रिडाइजेशन की जो टेक्निक्स हैं यहाँ पर, जैसे कि इंसिटू हाइब्रिडाइजेशन कैसे काम करता है, फिश क्या है यहाँ पर, और ये सारा चीज़ आ गई। उसके बाद रेडियो लेबलिंग टेक्निक्स में पूरा रेडियो बेसिक रेडियो एक्टिविटी क्या होती है, रेडियो एक्टिविटी कैसे चेंज होता है, उसके बाद आइसोबार क्या होते हैं, आइसोटोन्स क्या होते हैं, एलिमेंट्री जिसको हम कह सकते हैं, प्लस बायोलॉजी में बायोकेमिस्ट्री में जो रेडिएशंस होते हैं वो कैसे काम आते हैं, वो सारा का सारा हम लोगों को लिखना पढ़ना पड़ेगा। रेडियो लेबलिंग टेक्निक्स में ये टेबल एक याद करनी कि कौन सा वाला रेडियो जो रेडियो एक्टिव कंपाउंड है वो कैसे इस्तेमाल होता है। दैट्स इट, इससे ज़्यादा तो अपने को पढ़ना नहीं, बहुत आराम से है। ऑटोरेडियोग्राफी की पूरी हिस्ट्री बेसिक, क्योंकि ये जो कंपाइलेशन है ये बेसिकली सभी बुक से मिलाकर किया है हमने। डिटेल का मतलब ये होता है कि जहाँ मैं नहीं हूँ एज ए वीडियो, क्योंकि मैं आप लोगों के साथ वीडियो के रूप में भी होता हूँ, तो वहाँ आप एटलीस्ट पढ़ के ही पूरा कर लें, क्योंकि कई लोगों को लगता है वैसे कि वीडियो करना ज़्यादा समय लेने वाली चीज़ है, लेकिन मेरे ख्याल से इसका भी काफ़ी शॉर्ट फॉर्म हमने क्रिएट किया है वीडियो वीडियो बनाते हुए। और अब हमारे प्रॉपर जितने भी मेरे वीडियोज़ हैं वो पूरे कर रहा हूँ मैं अगले कुछ दिनों के अंदर अंदर, तो इन कोशिश करूँगा मैं इसका शॉर्टकट आपको क्रिएट कर दूँ। डिटेल में पढ़ना कभी भी नुकसान में नहीं होता, आपके पास चांस नहीं होते चीज़ें छूटने के। आपकी क्रोमेटोग्राफी और इधर नीचे की तरफ चले जाओ तो ये पूरा का पूरा मेरे ख्याल से you can rely on me. Electrophoresis, यहाँ पर सेंट्रीफ्यूगेशन, चीज़ें उतनी ही रखी है जितना आपका आरपीएससी के लेवल पे ज़रूरी होता है। Isolation and purification of the DNA RNA, क्योंकि अगली यूनिट आपकी यहाँ पर से ये शुरू होती है, ये सबसे बड़ी यूनिट है वैसे इस वाले में, ये भी है और एनिमल फिजियो भी काफ़ी बड़ी है, जीनोमिक और प्लाज्मिड डीएनए का, और प्रोटीन सेपरेशन मेथड्स आपके, ये आपका प्लाज्मिड आइसोलेशन का Bindboyne and Dolly's method famous नाम है। उसके बाद प्रिंसिपल्स ऑफ प्रोटीन प्यूरिफिकेशन, क्योंकि प्रोटीन का आइसोलेशन भी इसके अंदर रखा हुआ है, सॉल्टिंग इन सॉल्टिंग आउट वगैरह के टाइप के टॉपिक्स, ये आपका सॉल्टिंग इन सॉल्टिंग आउट का फिनोमिना। उसके बाद molecular cloning and the DNA fragments in the bacterial and eukaryotic system, ये भी एक यूनिट है आपकी कुछ यहाँ पर ये वाला। चलिए मॉलिक्यूलर क्लोनिंग के बाद ये आपके जैसे मेन मेन एंजाइम आप लोगों ने बेसिक बेसिक से नाम याद किए। अगेन जब भी मेरा टॉपिक शुरू होता है, जैसे मैंने आपको कहा कि कीवर्ड्स का एक सेक्शन रखता हूँ मैं, some terms to remember before starting the genetic engineering. Simple simple terms है जिनमें आपके काफ़ी सारे क्वेश्चन बन जाते हैं।
डायग्रामेटिकली बहुत अच्छे से बनाया गया है। यहाँ पर जैसे टॉपिक्स अगर आप देखेंगे तो protein expression, protein production strategy in the expression system, अगर मैं यहाँ पर चला जाऊँ तो ये चल रहा है, ये methods of analysis of gene expression, large scale expression और ये स्ट्रेटजी ऑफ जीनोम सीक्वेंसिंग, ये सारे टॉपिक यहाँ पर टॉपिक आ रहे हैं पूरे के पूरे, ठीक है। Isolation separation of the carbohydrate and lipids, ये जो टॉपिक है ये थोड़ा सा और नीचे चले जाएं हम, ये आपके कौन-कौन से प्रोडक्ट्स आपको मिलते हैं जेनेटिक इंजीनियरिंग से, वो वाली लिस्टिंग्स होती हैं बेसिकली। और प्रोब्स के बारे में यहाँ पर पूरी जानकारी, जिसमें कि हम पीसीआर वगैरह का आपका टॉपिक है एक पूरा का पूरा, आ, ये आपके जीनोमिक लाइब्रेरी, प्लाज्मिड और वेक्टर्स वगैरह सारे के सारे, ठीक है। सिलेबस को वापस से मैच करेंगे इधर की तरफ, ये आपके प्लाज्मिड, फाज और ये प्रोटीन न्यूक्लिक एसिड सीक्वेंसिंग के मेथड्स हो गए, ठीक है। ये गॉल हो गया अपना एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमेफेशियंस। उसके बाद आ जाइए mutation in the higher organism और ये इस तरह का टॉपिक। यहाँ टॉपिक है basically mutagenesis, in vitro mutagenesis, deletion technique, gene knockout, bacterial and eukaryotic system. तो ये आपका site directed mutagenesis, mismatch mutagenesis, knockout वगैरह का सारा सिस्टम, नॉकआउट कैसे होता है, इधर in vivo site directed mutagenesis, उसके बाद मॉडिफिकेशन, सारे म्यूटेशंस वगैरह के बारे में, gene knockout in the bacterial and eukaryotic system, ये कुछ थ्योरी के बारे में, इसके बारे में जो थ्योरीज हैं, जीन नॉकआउट्स क्या होते हैं, न्यूक्लियस कैसे इस्तेमाल होते हैं, जीन नॉकआउट नॉक इन क्या होता है, क्योंकि एक एडिशनल नॉलेज भी थोड़ा सा होना चाहिए। उसके बाद आ जाइए protein sequencing strategy. Protein sequencing strategy जैसा कि हमारे सिलेबस में यहाँ पर डिफाइन किया गया है, protein sequencing method, detection of the post translation modification in the DNA sequencing method, strategy of the genome sequencing. ये प्रोटीन सीक्वेंसिंग एक सवाल भी यहाँ पर दे दिया है मैंने, कैसे क्लीव होता है प्रोटीन पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशन, ये सारे के सारे। उसके बाद इनके detection methods, gel based detection techniques of the PTM, PTMs मतलब post translation modification, MALDI-TOF analysis, micro micro array analysis based आपका डीएनए सीक्वेंसिंग यहाँ पर पूरा का पूरा सिस्टम। उसके बाद माइक्रो माइक्रो एरे टेक्नोलॉजी, आपके सिलेबस में methods of the analysis of the gene expression of the protein level and large scale expression such as micro array based techniques. Micro array based technique यहाँ पर पूरी की पूरी डिफाइन की है। प्रोटियोमिक एनालिसिस, क्योंकि सिलेबस तो बड़ा शानदार है आप लोगों का, काफ़ी कुछ इन्होंने पूछने का प्रयास किया है। ये आपका पूरा का पूरा माइक्रो एरे हो गया। उसके बाद isolation separation analysis of the carbohydrate and lipid, ये पूरा का पूरा यहाँ पर ये डिफाइन हो गया।
यहाँ पर ये पूरा लिपिड और एनालिसिस वगैरह। R A P D, R A P, R F, R F L P, R A P D, A F L P, ये तीन टेक्निक है, तो हमने इसको उतना ही रखा है जितना पूछा गया है। तो ये लगभग आपके ख़त्म हो जाते हैं पेजेस, ये 197 से 239 पेजेस हैं। ये बायोस्टेट्स लास्ट में आपकी जो भी आपके कोर्स में है, और टिप्स वगैरह इसमें सारे के सारे हैं, जैसे कि रिग्रेशन वगैरह के और आपके जितने भी टॉपिक्स हैं, रिग्रेशन कोफिशिएंट, एग्जैक्टली आपके सिलेबस के हिसाब से इसको हमने बनाया है। ठीक है, सिलेबस में अगला सेक्शन आता है आपका animal ecology, biodiversity and wild life studies. ठीक है, ये हमने इकोसिस्टम में थोड़ा थोड़ा सीधे ही काम की बात पर आ जाऊं। यहाँ पर टर्म्स यूज्ड, इसमें हमने वैसे के वैसे ही रखा है जैसा अपना सिलेबस है। Abiotic, biotic component, population ecology. Population ecology हमारे लिए थोड़ा सा अलग होता है, तो इसको हमने जैसे ये जो टॉपिक है ये पॉपुलेशन इकोलॉजी के साथ मिक्स कर दिया, तो एग्जैक्टली अरेंजमेंट वैसा नहीं रखा क्योंकि वो बड़ा अजीब गरीब हास्यास्पद हो रहा था। ठीक है, ये आपका इसमें से जो कोशिश की है हमने, जो प्लांट वाले जितने भी एग्जाम्पल्स थे वो हटा दिए और एनिमल वाले एग्जाम्पल्स के बेसिस पे पूरा का पूरा इसको रखा है हमने। ये आपका सॉइल। सिलेबस का अगला सेक्शन है आपका पॉपुलेशन इकोलॉजी। थोड़ा सा कुछ इस तरीके से हम इसको आगे चले जाएं। पॉपुलेशन इकोलॉजी, पॉपुलेशन इकोलॉजी में आपका जो बेसिक्स हैं सारे के सारे वो लिए हैं। इसमें हमने जितना एग्जैक्टली आपके सिलेबस में है अगेन उसी को टच किया है, जैसे इंटर रिलेशनशिप्स, एक्सटिंक्शन क्या होता है, स्ट्रक्चर पॉपुलेशन, स्ट्रक्चर्ड पॉपुलेशन क्या होती है, कंसेप्ट ऑफ मेटा पॉपुलेशन क्या है, वो सारी की सारी चीज़ें इसके अंदर इंक्लूड किया। आर सिलेक्शन, के सिलेक्शन बहुत हाई फ्रीक्वेंसी क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा जाता है। पॉपुलेशन स्ट्रक्चर, ये आपका ये pyramids, life tables, key factor analysis, population का साइज कैसे डिफाइन होता है, ये सारे के सारे टॉपिक इसके अंदर हमने इंक्लूड किए हैं। ठीक है, उसके बाद मैकआर्थर विल्सन थ्योरी, थोड़ा सा इसके बारे में जानकारी है, कंपटीशन क्या होता है, ये सारे के सारे टॉपिक। ये inter specific interaction, intra specific interactions, community क्या होती है, कम्युनिटी के बाद आप क्या क्या इसके फीचर्स हैं, ये टेबल कैसे बनाई जाती है, कैप, कैप्चर रिकैप्चर का एक फेमस क्वेश्चन बहुत सारे एग्जाम्स में पूछते हैं। इकोलॉजिकल सक्सेशन का क्या कंसेप्ट है पूरा का पूरा, वो सारा यहाँ पर दिया हुआ है हमने। डेट्रिटस फूड चेन, इसके बाद इकोसिस्टम, इकोसिस्टम आपके कोर्स में है पूरा का पूरा, दैट इज बायोजियोकेमिकल, ये concept of ecosystem, biogeochemical cycle, limiting factor and the concept of the habitat and ecological niche, ये कुछ uh, यहाँ पर ये वाली सारी चीज़ें हैं।
ठीक है, एस्चुरीज को चूँकि एक इकोसिस्टम है, एक एस्चुरीज के अलावा biogeochemical cycle, biome, environmental pollution. Basically इसमें से आप ये कर सकते हैं, कई बार कई जगहों पर जहाँ पर आपको लगे कि यार something is going beyond your level या ज़्यादा है, तो आप अपने आप से भी इन चीज़ों को कट कर सकते हैं। ये आपके पास एक फ्रीडम होती है पूरी की पूरी। ठीक है, so this is phyto remediation, bio remediation, ये आपके लास्ट के टॉपिक्स हैं। और बायोजियोग्राफिकल रीजन्स ऑफ इंडिया, ये आपका conservation, major biodiversity area, pollution, और इसके अंदर बायो, बायो रेमेडिएशन आपके यहाँ कोर्स में है। ठीक है, ये सारी की सारी चीज़ें इसमें इंक्लूड की है। और लास्ट यूनिट है आपकी, जो बड़ी अजीबोगरीब बात है, क्योंकि मुझे सिलेबस देख के बड़ा अजीब लगा, क्योंकि इन्होंने क्या किया है कि जितना भी कुछ बचा कुचा था बायोलॉजी में, मॉडर्न बायोलॉजी के नाम पे, यहाँ पर से यहाँ तक पूरी बायोकेमिस्ट्री है। ये इन्होंने सेल बायोलॉजी के, जैसे मैंने कहा था टॉपिक यहाँ पर दोबारा से इन्होंने दिया है, मसल कंट्रैक्शन पूरा मैकेनिज्म और आपके न्यूरॉन का पूरा एक्शन पोटेंशियल और अपने आरएमपी वाला पूरा फंक्शन, ये दो टॉपिक तो पूरे के पूरे सेल बायोलॉजी के और बायोकेमिस्ट्री के डाल दिए। मजे की बात है, एलिमेंट्री आइडिया ऑफ इम्यूनोलॉजी का मतलब क्या होता है ये मुझे थोड़ा समझ में कम आया। तो एलिमेंट्री आइडिया हमारे लिए होता है कि भाई ब्लड सेल का, ब्लड का पूरा कंपोजिशन आप बता दो, उसके बाद एटलीस्ट एंटीजन और एंटीबॉडी बताओ, और इनेट इम्यूनिटी क्या होती है, वैक्सीन क्या होता है, तो क्या क्या होता है, हमने उतना सा इसको तीन चीज़ें इंक्लूड कर दी है। उसके बाद क्लियर कट इन्होंने डिफाइन किया एंडोक्राइनोलॉजी और फिजियोलॉजी ऑफ रिप्रोडक्शन, ये बहुत बड़ा है अपने आप में ही। तो ये यूनिट अगर आप देखेंगे तो बायोकेमिस्ट्री इन्होंने, मैंने पूरा का पूरा इंक्लूड किया है, जो भी आपको बायोकेमिस्ट्री में जितने भी शब्द यहाँ पर लिखे थे उनसे संबंधित सारी की सारी बातें यहाँ इंक्लूड की गई हैं। केमिस्ट्री ऑफ द कार्बोहाइड्रेट ये, और metabolism of carbohydrate, protein and lipid, ये अपने आप में पूरी की पूरी फहरिस्त बन जाती है भाई। तो हम क्या तो छोड़ें और क्या इसमें पकड़ें, वो बड़ा प्रॉब्लम हो जाता है। एंजाइम्स इसमें लिखा हुआ है वैसे तो, एंजाइम्स एंड हार्मोन्स, अब ये क्या केमिस्ट्री है तो इतना सा तो आपको देखना पड़ेगा, यू हैव नो ऑप्शन। तो हमारे इस, हमारे एंड पे तो हमने आपको सारा कुछ दिया है, अब आपकी अपनी गट फीलिंग क्या कहती है आप उतना सा जरूर तैयार करें। कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म इधर की तरफ, यहाँ ईटीएस, देखिए ईटीएस भी बाय डिफॉल्ट आएगा। ये आपका फैटी एसिड मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिज्म भी अपने आप में काफ़ी कुछ, ये लगभग पचास साठ पेज हो जाएंगे क्योंकि यूनिट नंबर वन। इसके बाद मसल्स के बारे में हमने यहाँ बात की, क्योंकि आपके सेकंड जो लाइन है सिलेबस की वो मसल के बारे में है, तो मसल फिजियोलॉजी को हमने यहाँ इंक्लूड किया है। हियर इज द मसल. और उसके बाद आ रहा है आपका न्यूरोट्रांसमिशन, न्यूरोबायोलॉजी। न्यूरोबायोलॉजी में हमने ये सारी चीज़ें इंक्लूड की। So these are the things जो आपको देखनी है ओवरऑल। न्यूरोट्रांसमिशन में हमने फिर, अ, न्यूरोट्रांसमीटर्स, उसका भी एक अपने आप में टॉपिक बनता है काफ़ी कुछ, जो कि एटलीस्ट एलिमेंट्री जो चीज़ें हो सकती है। आइज़ की फंक्शनिंग, क्योंकि अगला जो टॉपिक है वो आइज़ के बारे में है, आइज़ की फंक्शनिंग, इधर ईयर की फंक्शनिंग पूरी की पूरी, उसके बाद टेस्ट, स्मेल, फिरोमोन्स वगैरह सारे, जीआई ट्रैक्ट। आपके ब्रेन नहीं है, एक और चीज़ ध्यान दीजिएगा, इस बार ब्रेन कहीं भी किसी भी सिलेबस में नहीं, कंपेरेटिव एनाटॉमी में ब्रेन आ गया उतना आ गया। ये आपका हेमेटोलॉजी का जो टॉपिक था जो मैंने आपको बताया था कि हेमेटोपोइसिस, तो ब्लड कंपोजिशन के साथ हमने इसको पूरा का पूरा रखा है। इसमें different type of haemoglobins, blood composition क्या है, ये थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा, क्योंकि कोशिश हमारी ये रही है कि आपने आज तक जो नहीं पढ़ा है उसको, ये इम्यूनोलॉजी को एलिमेंट्री बेसिस पे हमने ले लिया पूरा का पूरा। इसमें एंटीबॉडी, एंटीजन और बेसिक इम्यूनोलॉजी जो होती है सिर्फ उतना सा इंक्लूड किया है। सभी तरह की एमएचसी क्या होता है क्या नहीं होता है, फिर सीधे सर्कुलेटरी सिस्टम पर आ गए। इसमें आपकी इलेक्ट्रोफिजियोलॉजी आपके कोर्स में है, तो इलेक्ट्रोफिजियोलॉजी को हमने इसमें इंक्लूड किया है। And this is excretory system. फिर इसके बाद से आपकी आती है अच्छी खासी एंडोक्राइनोलॉजी, एंडोक्राइन फिजियोलॉजी। इसमें स्ट्रक्चर फंक्शन ऑफ पिट्यूटरी और ग्लैंड्स के बारे में, ये चीज़ें इसकी सारे के सारे नाम, कैसे काम होता है, कैसे हार्मोन बनता है, ये सारे के सारे टॉपिक इसके अंदर इंक्लूड किए हैं। लास्ट तक आते आते इसके अंदर रिप्रोडक्टिव फिजियोलॉजी, सबसे बड़ी यूनिट एक्चुअली दो ही है आपकी, इथोलॉजी और एक ये इथोलॉजी का ही मैं अगला एक और वीडियो बनाऊंगा पेपर वन का, वो भी अपने आप में बड़ा लंबा चौड़ा है, पूरी की पूरी एमएससी आ जाती है उसमें। इसमें प्रेगनेंसी लेवल या आपके एस्ट्रस साइकिल वगैरह सब इंक्लूड किया हमने इसमें। So these are the sum of the things. ये आपका पेपर टू है, यूनिट फाइव तक के सारे के सारे टॉपिक्स। तो आप थोड़ा सा प्रयास करें, आपको जो भी मेरे से सवाल हैं, you must having my phone number, आपको phone number अगर चाहिए भी तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया हुआ है, वो आप देख लीजिएगा। And you just call me, जो भी आपके डाउट्स हैं और कैसे पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे टाइप्स।